कि सबसे बड़ी problem है दोस्तो क्या कि हमारे यहाँ पर analyze में revenue में हम देख सकते हैं हमारी earning आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी earning यहाँ पर 100 होती है revenue में revenue करें तो भी हो जाती है और overview में भी हो जाती है दोनों जगह पर यहाँ पर earning दिखती है लेकिन जैसे ही हम हमारे google adsense account में ज पैमेंट इंफो या पैमेंट यहां देख लेते हैं तो पैमेंट के पीछे पागल होके यहां पर पैमेंट में आ जाते हैं फिर यहां पर जीरो जीरो देखते हैं तो हम घबरा जाते हैं कि हमारी अर्णिंग है लेकिन यहां क्यों नहीं दिख रही है और दूसरा यहां पर त का है यह आप करना चाहते हो अधर साइज जो मॉनेटाइस है तो उसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हो यह साइड है यहां जैसे हम क्लिक कते हैं तो यहां नीचे लिखाऊगा यूटूब तो आप यहां यूटूब करोगे तो आपको तुरंत ही यहां पर यूटूब की earning दिखने लग जाएगी हर महीने की एक आप यहां से देख सकते हो दूसरा हम home page पे आने के बाद direct नीचे ही जाते है कभी पूरा पढ़ने की कोशिस करते ही नहीं है आप देख सकते हैं उपर छोटे अक्सर में यहां लिखा है AdSense for YouTube तो यह option direct YouTube के लिए यहां पर देखो earning 100 हो रही है तो बस यहीं पर से देखना है यहीं अपडेट है भाई अपडेट के बाद में home page बडल गया है पहले home page पर ही earning आती थी अब उपर दिया यह अगर नीचे दिया होता क्योंकि हम लोग इंडिया वाले क्या करते हैं ज्यादा तर नीचे ही पढ़ाए करते हैं यहां home page से उपर कभी देखते ही नहीं यहां देखो यार यहां पर है तो वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो like, share, comment तो बनता ही है thanks for watching my video and your channel